Hi everyone, my name is shivansh bhasin, welcome back to the channel theinvestrology. So guys, आज की मार्केट बहुत ज़्यादा सही गई थी। हम लोगों ने गैप अप देखा था ना, आफ्टर दैट हम लोग वेट करे थे वो रीटेस्ट जो मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में भी बताया था ना, आज सुबह मैंने Telegram पे अपडेट कर दिया था। आफ्टर दैट जो लेवल्स हम लोगों ने मार्क करे थे वो एग्जैक्टली लेवल्स पे आया, it created a double bottom and वहाँ पर हम लोगों ने आप लोगों को एक बाय ट्रेड भी दिया था, अपना बताया था कि पॉइंट ऑफ व्यू कि यहाँ से एक मार्केट ऊपर जा सकती है, 200-300 पॉइंट की बैंक निफ्टी आराम से रैली कर सकती है। तो वो हुआ भी था। तो एक बार चेक करते हैं कि कौन सा वो लेवल था, आप क्या पोजीशन बना सकते हैं, क्या अब दोबारा एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है, नहीं आ सकती है, और एक बार यूएस मार्केट क्या कर रही है उसके बेसिस पे भी हम डिराइव करते हैं आज की मार्केट को। तो मैं तीन स्टॉक्स लेकर आया हूँ जो हम कल बाय कर सकते हैं और पूरे हफ्ते के लिए भी रख सकते हैं। तो एक बार चलते हैं अपने ट्रेड सेटअप की तरफ और देखते हैं कि कौन से स्टॉक्स बाय कर सकते हैं। सो गाइस, मैंने निफ्टी का चार्ट ओपन कर दिया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम लोगों ने जो लेवल्स मार्क करे थे, ये जो एक फॉल आया था, इस फॉल से हमने देखा था एक रिट्रेसमेंट और एक पुल बैक हमें देखने को मिला था। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट यूज़ करा था एंड एग्जैक्टली हम लोगों ने एक रेंज ड्रॉ करी थी 50 और 61% पे कि जहाँ पे ये पर्टिकुलर पॉज ले सकता है, क्योंकि अगर ये इसके नीचे जाएगा then our target should be around between this range जो हम लोग ने, अ, मार्केट वॉल्यूम प्रोफाइल एनालिसिस यूज़ करा था। Let me just show you, ठीक है। सो, अभी तो यहाँ पर आप लोगों को ये लाइन यहाँ दिख रही होगी, बट अगर आप मेरी वीडियो चेक करोगे तो आपको यहाँ पर दिखेगी, बिकॉज ये जो आज की मोमेंटम थी ये कैरी फॉरवर्ड नहीं हुई थी, ठीक है। अगर हम इस लेवल पे टेस्ट करते हैं तो भी एग्जैक्टली वो दिखा रहा है, बट हमारे जो लेवल्स थे इस फॉल के नीचे एग्जैक्टली ये थे। बट अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है जिस हम-, हमारी तरीके की अंडरस्टैंडिंग थी, तो our next target should be जो कि हम लोगों ने ये इमेजिन करा था। Let me just show you, this was a particular next target जो हम लोगों ने एज्यूम करके चला था, ठीक है। तो बट हम लोगों ने देखा था कि एक गैप अप आया, ये पर्टिकुलर एक रेजिस्टेंस बन सकता था एंड एग्जैक्टली वो रेजिस्टेंस बना एंड मार्केट की क्लोजिंग हो गई है। सो अब निफ्टी में अगर हम लोग एक बार 2 आवर्स का टाइम फ्रेम यूज करते हैं एंड, uh, लेट्स रिमूव एवरीथिंग, ठीक है। So on a 2 hours time frame हम लोग ने देखा एक वी शेप, uh, रिकवरी हम लोगों को देखने को मिली है एंड आफ्टर दैट जो ये पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ लाइन था, इस लाइन के ऊपर ये जो हम जगह देख रहे हैं जहाँ पर हम लोगों को एक गैप डाउन दिख रहा था, उसके ऊपर जाके अपनी पर्टिकुलर क्लोजिंग भी करी है, which is a good sign. अब जो एक मेजर लेवल हम लोगों को देखने को मिल रहा है वो पर्टिकुलर लेवल है इस लेवल जो कि 18,180 का है, ठीक है। एंड, uh, आज का जो हाई था दैट इज 18,150। अगर 18,150, 180 के ऊपर, 18,200 के ऊपर सस्टेन कर लेता है, बिकॉज अगर आप ये बिग कैंडल देखोगे और इस बिग कैंडल का अगर मैं 50% लेकर आता हूँ, ठीक है, तो वो एग्जैक्टली इस लेवल पे आ रहा है। तो मैं एक ये जोन आप लोगों के सामने बना देता हूँ।
ठीक है, दिस इज द जोन और हम इसको हटा देते हैं। सो ये एक पर्टिकुलर जोन है जो कि 18,180 से 18,200 का है। यहाँ पर थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन हमें देखने को मिल सकती है, थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस ये मार्केट फेस कर सकती है, बट अगर इस लेवल को ब्रेक कर देती है देन हम अपने प्रीवियस हाइस के टारगेट्स को भी इमेजिन करके चल सकते हैं, जो हमें ईजिली दिखा सकता है which level is this, that is 18,400 rupees का। तो निफ्टी के अंदर हमारा फोकस तो डेफिनेटली है, बट बाइंग मोमेंटम आज हमें बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिला। So let me show you bank Nifty as well, ठीक है। सो बैंक निफ्टी का एक बार 30 मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन कर लेते हैं। And on a 30 minutes time frame हम लोग ने लास्ट आवर में आपको बताया था कि एक bullish head and shoulder pattern बना है एंड इसके ब्रेकआउट पे हमें बाय करना है। 15 मिनट्स की कैंडल की क्लोजिंग ऊपर होनी चाहिए। तो एग्जैक्टली 15 मिनट्स की कैंडल की क्लोजिंग ऊपर हुई, एग्जैक्टली उस लेवल पे हुई, बट ऊपर क्लोजिंग नहीं हो पाई। So we have to wait for the next candle, but market तब तक क्लोज हो चुकी थी और हम इस पर ट्रेड भी नहीं ले पाते। सो हम लोगों ने पेशेंसली इस पर ट्रेड नहीं लिया। अगर ये लेवल कल ब्रेक होता है तो हमारे जो दो टारगेट्स हैं, that should be first is this, जो कि thirty forty three thousand one hundred and forty three thousand two thirty rupees का टारगेट है, जो ऑलरेडी Telegram Channel पे हम लोग बता चुके हैं। इसके अलावा let me just remove this head and shoulder pattern for you, ठीक है। सो हम लोगों ने कल डिस्कशन करा था कि ये पर्टिकुलर लेवल है, ये लाइन मैंने आपको ड्रॉ करके दी थी कि इस लेवल पे अगर मार्केट पॉज लेती है तो हमें ट्रेड नहीं लेना, मतलब दैट इज कि अगर इसके नीचे जाएगी तो हमें वेट करना है। uh, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। हम लोगों ने ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करा था, no not this Fibonacci, this Fibonacci, ठीक है। हम लोगों ने ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करा था एंड वी टोल्ड यू कि ये एक पर्टिकुलर जोन है, ठीक है। अगर ये इसके नीचे जाता है वी हैव टू वॉच कि वो यहाँ पर कहीं सस्टेन कर रहा है नहीं कर रहा, बट अगर यहाँ सस्टेन नहीं कर रहा हम सीधा शॉर्ट कर देंगे for the target of this particular range, जो कि मार्केट वॉल्यूम प्रोफाइल एनालिसिस के थ्रू हमें शो कर रही है, ठीक है। बट एक्चुअली में ऐसा नहीं हुआ और यहीं पर इसने पॉज लिया, इस लेवल पे it created a double bottom and ये वाली जो कैंडल फॉर्मेशन थी, इस कैंडल फॉर्मेशन पे हम लोगों ने Telegram पे आपको बता दिया था दैट एक मोमेंटम आ सकती है। तो ऑलमोस्ट 300 पॉइंट की मोमेंटम तो आ गई थी, but right now also we can wait, अगर इसके ऊपर जाता है तो एक अच्छी मोमेंटम आ सकती है। एक बार चेक कर लेते हैं यूएस 30 एंड यूएस 30 पे आज मोमेंटम तो थी जब मार्केट की ओपनिंग थी और क्लोज भी हुआ था, ऑलमोस्ट 250 पॉइंट अप था, बट ऑलमोस्ट अब ये 100 पॉइंट नेगेटिव पे चल रहा है। आप देख सकते हैं मार्केट ने गैप डाउन, गैप अप ओपनिंग तो दी, मार्केट ने इस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस करा, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, जो कि पहले भी रेजिस्टेंस मल्टीपल बार जो सपोर्ट्स था एंड इसका ब्रेकडाउन दिया। इस कैंडल का भी 50% ही होगा ये, लेट मी जस्ट, ठीक है। इस कैंडल का, वेयर द कैंडल.
ये कैंडल ना, यस, ये रहा कैंडल। इस कैंडल का 50% भी एग्जैक्टली आ रहा है, 61% आ रहा है, 50-61%। तो यहाँ पर मेजर रेजिस्टेंस लिया and right now it's trying to fall the falling channel pattern को ये ब्रेक कर रहा है। सो, अगर ये नीचे जाता है और एक डाउन क्लोजिंग होती है तो कल हमारी मार्केट भी शायद माइनर गैप डाउन खुल सकती है, उसके बाद रिकवरी कर सकती है, otherwise we have to check. तो एक बार मैं दोबारा निफ्टी का चार्ट ओपन कर रहा हूँ बिकॉज अभी हम लोग बाई साइड की बात कर रहे थे, अभी हमें बात करनी है ना सेल साइड की भी। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं निफ्टी के अंदर। तो निफ्टी में हम लोगों ने ये चीज़ तो देख ली है कि ये लेवल था, इसके ऊपर गया है, which is a good sign. अब कल क्या होता है कि कल हम लोग इमेजिन करते हैं कि कल ये 18,078, 18,060 के नीचे जाना ट्रेड करता है, सब हमारे टारगेट्स क्या हो सकते हैं। देन वी कैन इमेजिन कि हम लोग ये लेवल्स तक एज्यूम करके चल सकते हैं, दैट इज 17,979 80 रुपीज़ के टारगेट हम लोगों को ये शो कर सकता है, ठीक है। ऑलमोस्ट 70 पॉइंट्स के फॉल भी ये दिखा सकता है अगर ये इस रेंज के नीचे एक 15 मिनट की भी कैंडल क्लोज होती है। Bank Nifty, let me just show you, Bank Nifty के अंदर आप चेक कर सकते हो कि अगर इस रेंज के अंदर आती है तो मोस्ट प्रोबेबली बैंक निफ्टी इसी रेंज के अंदर काम करने वाली है, ठीक है। इस रेंज के अंदर ही पूरा वर्क होगा एंड इसको आई डोंट थिंक कि वो ब्रेक करेगी बहुत जल्दी से, ठीक है। So we have to be very cautious. हम लोग 3 मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन कर लेंगे। यहाँ पर हमें कोई भी प्राइस एक्शन दिखता है उसके बेसिस पे अगर इसके नीचे जाना स्टार्ट करता है हम वहाँ पर अपना एक शॉर्ट ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है, but on a 3 minutes time frame जिसपे हम अर्ली एंट्री और अर्ली एग्जिट दोनों कर लेंगे, ठीक है, बिकॉज हम लोगों को एक डेफिनेट रेंज डिफाइंड है। सो ये थे कुछ बैंक निफ्टी निफ्टी के एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं स्टॉक्स की। तो our first stock is Wipro. Wipro का let me open a 2 hours time frame and on a 2 hours time frame यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि एक सबसे पहले बुलिश साइफर पैटर्न डेवलप हुआ है। Let me just show you, ठीक है, this is our bullish cipher pattern and exactly इस पैटर्न से यहाँ पर हम लोग ने देखा एक अच्छी खासी अप मूव आई है। एंड uh, आप इसके uh, जो भी फॉर्मूलाज होते हैं आप उसको गूगल के अंदर चेक कर सकते हो, जो भी रेशियोज के बेसिस पे ये बना हुआ है, डिराइव है, तो आपको पता चलेगा it's called a bullish cipher pattern. And after that ये एक फॉलिंग चैनल पैटर्न था जिसका ब्रेकआउट इसने दिया है। थर्ड चीज इज 1 2 3 4 5, टोटल 5 वेज तक फॉल डाउन था and now it's trying to create a A wave, ठीक है। सो ए वेव के अंदर हम इमेजिन कर सकते हैं कि जो इसका प्रीवियस स्विंग हाई है that is this particular level, it will try to break this particular level, that is a 392 391 rupees का लेवल है। सो हम इमेजिन कर सकते हैं कि एक अच्छी मूवमेंट आ सकती है। सो हम एक बार यूज कर लेते हैं on a 15 minutes time frame. On a 15 minutes time frame पे बहुत कंसिस्टेंट बेसिस पे ये हल्के हल्के ऊपर गया है एंड मार्केट ने हमने देखा था लास्ट मार्केट पे बैंक निफ्टी ने एक 200 पॉइंट की सडन फॉल कर दी थी, उसके बाद वो रिकवर कर गया था, बट यहाँ पर ये सस्टेनेबिलिटी दिखाते रहा। सो आई पर्सनली थिंक कि अगर ये कल हल्का हल्का नीचे भी आना स्टार्ट करता है और कहीं पर पॉज लेता है, आराम से ले सकता है 385 के आसपास 2-3 रुपए नीचे, तो वहाँ पर भी हम अपनी एक बाइंग कर सकते हैं with the target of 392 rupees का, जो हमें ईजिली दिखा सकता है। और अप मूव हम लोग डेफिनेटली इमेजिन कर सकते हैं because A B C wave बनना इंपॉर्टेंट है। तो on a two hours time frame हम what we are imagining is कि मोस्ट प्रोबेबली ये 397 से लेके 400 तक के टारगेट्स इजीली दिखाने की कोशिश करेगा, not tomorrow but within a two और थ्री डेज के अंदर अंदर। Our second stock is UltraTech cement, ठीक है। Let me open UltraTech cement. UltraTech cement का मैं वीकली टाइम फ्रेम ओपन करता हूँ and on a weekly time frame हम लोगों ने पहले भी स्टडी करा था that it created a bullish head and shoulder pattern and it gave a very good breakout. एक सस्टेनेबिलिटी के साथ यहाँ पर पॉज लेके ये इसने ब्रेकआउट दिया एंड आफ्टर that वो ब्रेकआउट जो एक कैंडल पे आया था वो तीन हफ्ते में उसने उसको वैनिश करा, बट अगेन यहाँ पर इसने एक पॉज लिया है and it's try to give a breakout again, ठीक है। आप चेक कर सकते हो फेब 2020 पे यहाँ पर एक ब्रेकडाउन आया था जिसके ऊपर जाके इसने सस्टेन करा है। एक बार हम आरएसआई का चेक करें तो आरएसआई भी ऑलमोस्ट 60 के आसपास ट्रेड कर रहा है। That means कि अभी भी यहाँ पर एक स्ट्रेंथ बाकी है, ये पर्टिकुलर स्टॉक दिखा सकता है। सेवेंटी वन हंड्रेड के आसपास चल रहा है। अगर बाय चांस कल हम इमेजिन करते हैं कि कल ये सस्टेन करता है इस लेवल पे और ब्रेकडाउन नहीं आता, ठीक है, on a fifteen minutes time frame ये एक पैटर्न फॉर्म कर रहा है जिसे हम कहते हैं bullish flag and pole pattern. Let's say कि अगर ये इस जोन के नीचे नहीं जाता एंड यहीं थोड़ा बहुत टाइम वेस्ट करके हम देखते हैं कि ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे रहा होता है, then it's a great chance to buy this particular stock. ये अच्छे रिटर्न्स दिखा सकता है। अब बात करते हैं लास्ट स्टॉक की, that is होनर्थ, ठीक है। इसका हम एक बार हनीवेल ऑटो इंडस्ट्रीज को अगर हम चेक करें तो इसका भी मैं एक बार आप लोगों के सामने चार्ट ओपन कर देता हूँ। So on a weekly time frame अभी इसका प्राइस चल रहा है forty two thousand two hundred twenty rupees का। तो I know ये आप लोग बाय नहीं कर सकते कैश सेगमेंट के अंदर, सो आप इसका ऑप्शन बाय कर सकते हो। ऑलमोस्ट फोर्टी टू थाउजेंड का कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हो। मैं लेवल्स बता देता हूँ किसके ऊपर बाय करना है, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस पे जो भी प्रीमियम चल रहा होगा आप उस प्रीमियम पे बाय कर सकते हो, बट यहाँ पे मैं आपको लेवल्स बता दूंगा। So first of all understand करते हैं क्यों बाय करना है। तो हम लोगों ने हाइस को कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है जो कि मार्च 2021 से चलती हुई आ रही है and it created a very good head and shoulder pattern. अब इसका यहाँ पर ये ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। आफ्टर that एक बार मैं आपको डेली टाइम फ्रेम ओपन करके दिखाता हूँ and let me remove all the drawings. It created a double bottom pattern at this particular level after giving a very good up move. उसने एक फॉल रिट्रेसमेंट लिया। Let's check the retracement कि वो कितने परसेंट तक आया। एग्जैक्टली फिफ्टी टू सिक्सटी वन परसेंट। देखिए कभी भी करेक्ट नहीं होता तो बट फिफ्टी टू सिक्सटी वन परसेंट ही हमारी रेंज होती है जो भी हम निफ्टी बैंक निफ्टी हर जगह डिराइव करते हैं। इस जगह it created a double bottom and it's trying to go up, ठीक है। तो हम जो इसके बेसिक टारगेट्स जो एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं, ठीक है, first target it should be around this level जो कि ऑलमोस्ट forty two to three hundred points ऊपर है but that is called a minor resistance. अगर ये ब्रेकआउट देता है तो आप target should be around forty three thousand three hundred and seventy rupees का। सो अभी आई थिंक अगर ये forty two thousand two twenty का इसका प्राइस है एंड हम लोग फोर्टी टू थाउजेंड का स्ट्राइक प्राइस लेंगे तो छः सौ रुपये के आसपास इसका कॉल का प्रीमियम होगा, ठीक है। छः सौ, छः सौ पचास के आसपास आई थिंक इसका कॉल का प्रीमियम होगा, तो हम इसे डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। अब बाय कैसे करना है, चलते हैं एक बार फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे। On a fifteen minutes time frame what we are seeing is कि ये एक लेवल है जहां पर इसने ब्रेकआउट दिया, it take a retracement and it started to go up. Let's say कि कल ये डायरेक्टली ऊपर जाना स्टार्ट करता है और ये forty two thousand three fifty के ऊपर जाना स्टार्ट करता है, दैट इज कि आज के हाई के ऊपर, जो आज का हाई था उसके ऊपर जाना स्टार्ट करता है। We can definitely that time take a call option जो भी प्रीमियम चल रहा होगा। एंड बट लेट्स से कि अगर यहाँ पर एक डबल टॉप बनी गया है और ये नीचे आना स्टार्ट करता है, if it tries to take a pause at this particular level और वहाँ पर जो उसका प्रीमियम होगा आई थिंक 570 या 550 के आसपास होगा, तब भी हम उसे बाय कर सकते हैं for a target of forty three thousand three hundred rupees का, ठीक है। आई पर्सनली थिंक ये पर्टिकुलर स्टॉक आने वाले टाइम पे एक ब्रेकआउट भी दे देगा इस लेवल का, हेड एंड शोल्डर पैटर्न का भी। और आप देख सकते हो ना शॉर्टर टाइम फ्रेम पीरियड भी tries to make a head and shoulder pattern. तो इसके टारगेट्स अच्छे खासे ऊपर है जो मैं इमेजिन करके चल रहा हूँ। या तो अगर आपके पास, अ, आप एंजल ब्रोकिंग या अगर आपको उसमें मिलता है लेवरेज मिलता है कैश होल्डिंग में, तो आप यूज़ करके इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी बाय कर सकते हैं। तो ये तीन स्टॉक्स थे, निफ्टी बैंक निफ्टी के एनालिसिस थी। तो कल Telegram Channel पे दोबारा मिलते हैं, देखते हैं कि किस तरीके से मार्केट को कैप्चर कर सकते हैं। Have a very good day guys, bye bye.